दोस्तों, अब तक हम लोग देख चुके हैं कि WIPRO अपने बाज़ार में किस प्रकार से एंटर कर चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे कि computer bajar में WIPRO की धाक कैसे जम चुकी है। बात चल रही है दोस्तों सन 1990 की, और तब 1990 में सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हलचल मचाने के लिए दो चीज़ें जिम्मेदार थीं। पहली ने भारी खुशी पैदा की और दूसरी सभी के लिए उत्सुकता लेकर आई। विश्व को आज से 40 वर्ष पहले इंटरनेट का ज्ञान न था, परंतु अधिकतर लोगों को इसके बारे में पता भी नहीं था। इंटरनेट को प्रयोग करने वाले व्यक्ति बहुत ही कम थे। वैज्ञानिक, शिक्षाविद और सेना के अधिकारी ही कुछ ऐसे लोग थे जो सूचना वितरण के लिए इंटरनेट का प्रयोग किया करते थे। सन 1991 में इंटरनेट को सभी के लिए जारी कर दिया गया। नेट सर्फिंग को आसान और कम जटिल बनाने के लिए विनियमों के अनेक मानक निर्धारित किए गए। उसके बाद वे पृष्ठों पर प्रयोक्ताओं को जानकारी लेने में सहायता के लिए ब्राउजर्स का आविष्कार किया गया। आसान शब्दों में यदि कहा जाए तो इंटरनेट आपस में जुड़े हजारों कंप्यूटरों का एक नेटवर्क है। इस नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटरों की सही संख्या बताना असंभव है। इन कंप्यूटरों में एकत्रित सूचना जिसे सारे विश्व में प्रसारित किया जा सकता है, तक विश्व का कोई भी व्यक्ति पहुंचा पहुंचा जा सकता है और इसका प्रयोग कर सकता है। इंटरनेट को सूचना एवं संप्रेषण के लिए प्रयोग करने की योजना पिछले केवल 10 वर्षों से चली है। इस प्रौद्योगिकी के द्वारा लोग विश्व के किसी भी भाग में रह रहे हो अपने नज़दीकी और प्रियजनों से सूचना का आदान प्रदान कर सकते हैं। एक बार इंटरनेट के लोकप्रिय हो जाने के बाद धनी मानी कारोबारियों ने इस सहूलियत के अधिकतम प्रयोग की संभावनाओं का विश्लेषण करना आरंभ कर दिया। तब उन्हें पता चला कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार संचालित करने के लिए इंटरनेट काफ़ी सहायता कर सकता है। उदाहरण के लिए हम ये कल्पना कर सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका में स्थित कोई कंपनी WIPRO की सॉफ्टवेयर सेवाओं का उपयोग करना चाहती है। WIPRO के विशेषज्ञों को सेवाएं देने के लिए उस देश तक की यात्राएं की जरूरत बिल्कुल नहीं है। उन्हें केवल इंटरनेट के द्वारा से उस संबंधित कंपनी से अपेक्षित सूचना का आदान प्रदान करना होता है। उसके बाद WIPRO के विभिन्न क्षेत्र जैसे बेंगलोर, चेन्नई है, मुंबई है, इस वहाँ पर बैठे कर्मचारी इन सूचनाओं का प्रयोग करते हैं और सॉफ्टवेयर के लिए जरूरी कार्यक्रमों को तैयार करते हैं तथा लिखते हैं। कुछ ही सप्ताह के भीतर अमेरिका की ग्राहक कंपनी को आवश्यक सॉफ्टवेयर प्राप्त हो जाता है।
अब उसे इस कम, विशेष कंपनी में अधिष्ठापित, प्रदर्शित और परीक्षित करने की आवश्यकता पड़ जाती है। इस अवस्था में इंटरनेट तैयार मिल जाता है। अपेक्षित सॉफ्टवेयर को यहीं से नेट के द्वारा भेजा जा सकता है और उस विदेशी कंपनी के कंप्यूटर में अधिष्ठापित किया जा सकता है और अंत में उसकी जांच भी पूरी कर दी जाती है। ये सब कुछ केवल इंटरनेट से ही संभव हो पाया है। सबसे अंतिम और महत्वपूर्ण बात यह है कि छोटी मोटी समस्याओं का समाधान करने के कारण ग्राहकों को युक्तियाँ मिलने में आसानी भी मिलती है और इंटरनेट के कारण ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाना भी संभव हो पाया है। WIPRO जैसी कंपनी के लिए यह दोहरा लाभ था। पहला, वे अपने कर्मचारियों के विदेश में जाने वाले दौरों को कम कर सकते थे। दूसरा, सबसे महत्वपूर्ण लाभ यह था कि ग्राहकों की शिकायतों की तरफ तुरंत ध्यान दिया जा सकता था, जिससे ग्राहकों को काफ़ी संतुष्टि मिलती थी। इन दो लाभों के अलावा एक तीसरा लाभ भी था। यही WIPRO के पिछले दस वर्षों में जबरदस्त विकास का कारण भी था। आज के विश्व में जहाँ प्रत्येक चीज कंप्यूटरीकृत तो हो चुकी है, एक सॉफ्टवेयर ही कंपनी की मौजूदगी को निर्धारित करता है। और इस स्थिति में कई विदेशी कंपनियां भारत में स्थित किसी कंपनी को सॉफ्टवेयर बनाने और उसे अनुरक्षित करने का कार्य सौंपने की प्रति आशंकित भी थे। उन्हें यह भी यकीन नहीं था कि यदि भविष्य में किसी प्रकार की समस्या पैदा होती है तो क्या वह कंपनी तुरंत कार्रवाई करने और परिस्थिति को नियंत्रण में लाने में कामयाब होगी। इंटरनेट ने इन सभी शंकाओं और डरों का समाधान तो कर दिया। सारे विश्व को इंटरनेट के साथ संयोजित कर देने के पश्चात अब दूरी का कोई अर्थ ही नहीं रह गया। चाहे कोई व्यक्ति दिल्ली से न्यूयॉर्क से ही काम क्यों न कर रहा हो, आम चिंता का कारण था उस कार्य को प्रभावी ढंग से करने की कार्यक्षमता। WIPRO ने मनोवृत्ति में आए इस बदलाव का उपयोग अपने फायदे के लिए किया। उसने इंटरनेट के माध्यम से सेवा मुहैया कराने के लिए नियमों का बारीकी से अनुसरण भी किया और इन सेवाओं के आधार पर उसने नए ग्राहकों को भी आकर्षित करना आरंभ कर दिया। अब जबकि इंटरनेट के कारण काम आप काफ़ी आसान हो चुका था, वे इंटरनेट के माध्यम से अपने ग्राहकों को निरंतर और गुणवत्तापूर्ण सेवाओं का आश्वासन देकर उन्हें यकीन भी दिला सकते थे। इससे WIPRO को अपने ग्राहकों का विश्वास जीतने में सहायता मिली। इसके अलावा सन 1990 में वाई टू के की समस्या को सॉफ्टवेयर ने विश्व में बहुत बड़ी हलचल मचा दी। वाई टू के सन 2000 का संक्षिप्त रूप था। यहाँ के का तात्पर्य किलो अर्थात हजार से था।
और टू का अर्थ था 2000, इसलिए वाई टू का तात्पर्य है 2000 से था। सॉफ्टवेयर में उल्लेखित तारीखों जिन्हें सदी के अंतिम भाग में तैयार किया गया था, उसी में किसी वर्ष को बताने के लिए केवल दो अंकों की आवश्यकता होती थी। उदाहरण के लिए उनहत्तर का संबंध सन उन्नीस सौ उनहत्तर और सतासी का संबंध सन उन्नीस सौ सतासी में था। सन 1999 के अंत तक इस संदर्भ का अनुसरण करने में किसी भी प्रकार की समस्या न थी, परंतु सन 2000 अर्थात वाई टू के आरंभ के पश्चात किसी वर्ष को केवल दो अंकों से दिखाना कठिन हो जाता था। यदि शून्य शून्य लिखा जाए तो इसका तात्पर्य या तो 1900 या 2000 हो सकता था। कंप्यूटर कैसे समझ पाता कि यहाँ तक किस वर्ष का उल्लेख किया जा रहा है। हम उनहत्तर लिखते हैं तो इसका मतलब उन्नीस सौ उनहत्तर होगा या दो हज़ार उनहत्तर। यह वाई टू की की प्रमुख समस्या थी। किसी वर्ष का उल्लेख करने के लिए दो अंक पर्याप्त नहीं होंगे, उसके लिए चार ही अंकों की आवश्यकता थी और इस समस्या को दूर करने के लिए किसी भी वर्ष को चार अंकों में लिखना अधिक अच्छा रहेगा और इसीलिए अब उनहत्तर की जगह सन उन्नीस सौ उनहत्तर लिखा जाना चाहिए। यह सब कुछ तो सही था और इसे भविष्य में सॉफ्टवेयर में अपनाया भी जा सकता था, परंतु उन सॉफ्टवेयरों का क्या होगा जिन्हें विश्व भर के लाखों करोड़ों कंप्यूटरों में पहले से ही प्रयोग किया जा रहा था। इस समस्या का पूरी तरह से विश्लेषण करने के पश्चात ही यह बात सबकी समझ में आ गई। इस समस्या का समाधान 31 दिसंबर 1999 की अर्धरात्रि तक हो जाना चाहिए था, अन्यथा इससे उपजे संकट के बारे में कल्पना करना भी कठिन होगा। इससे सारा सॉफ्टवेयर उद्योग भयभीत हो गया। सारे विश्व में पिछले अनेक वर्षों से विकसित किए गए सॉफ्टवेयरों को सही करना कोई आसान काम न था और इसी के लिए सॉफ्टवेयर इंजीनियरों की एक बड़ी संख्या की आवश्यकता थी। WIPRO ने इस अवसर का भी लाभ उठाया। वैसे देखा जाए तो वाई टू के की चुनौती कोई मुश्किल चुनौती नहीं थी और इसे आसानी से हल किया जा सकता था, परंतु यह एक नीरस कार्य था जिसमें विशेषज्ञों को घंटों तक कंप्यूटरों के सामने बैठे रहना पड़ता था। कुल मिलाकर यह बड़ा ही उबाऊ कार्य था। इस वाई टू की समस्या के कारण WIPRO को अनेक नए ग्राहक मिल गए। यदि वह इन कंपनियों के लिए वाई टू के समस्या का समाधान करने में सफल रहा तो उसके लिए अनेक और आवंटन प्राप्त करने के अवसर थे। प्रेमजी ने इस बात पर जोर दिया कि वाई टू के समस्या को एक छोटे मोटे आवंटन के तौर पर नहीं लिया जाना चाहिए और इस कार्य को सही ढंग से पूरा करना अत्यंत आवश्यक है। इस बार प्रेमजी के आकलन असफल नहीं रहे। यही वह समय था जब WIPRO के विदेशी ग्राहकों की संख्या में व्यापक वृद्धि हुई।
विदेशियों की राय में WIPRO के प्रति निष्ठा, विश्वास और सम्मान में कई गुना वृद्धि हो गई। इससे WIPRO में उन ग्राहकों की मनोवृत्ति में बहुत बड़ा परिवर्तन आया जो WIPRO को उतने महत्वपूर्ण आवंटन नहीं दिया करते थे। उन्होंने विश्वास के साथ अपनी महत्वपूर्ण सेवाओं के लिए WIPRO की सेवाओं का प्रयोग करना आरंभ कर दिया। इससे WIPRO के बहुराष्ट्रीय विस्तार में बदलाव आया और उससे यह साबित कर दिया कि वह विस्तृत और जटिल कार्यों को भी बड़ी कुशलता के साथ पूरा कर सकता था और इससे उसे अधिकाधिक अवसर भी प्राप्त हुए। Azim Premji ने इस स्थिति का लाभ उठाना चाहा और WIPRO को अंतर्राष्ट्रीय ब्रांड के तौर पर स्थापित करने की मनोकामना की। यह सही समय पर लिया गया सही निर्णय था। WIPRO के उत्पाद बाजार में आधी सदी से अधिक समय से उपलब्ध हो रहे थे। अब WIPRO को अस्तित्व में आए हुए 20 वर्ष से अधिक हो चुके थे, परंतु अब तक इस नाम ने ग्राहकों के दिमाग में उतनी बड़ी छाप नहीं छोड़ी थी। इसका कारण भी यह था कि WIPRO का प्रत्येक उत्पाद अलग ढंग से डिजाइन किया गया। यदि कुछ एक उत्पादों में बड़े-बड़े अक्षरों में डब्ल्यू लिखा रहता था तो किसी में यह था ही नहीं। Azim Premji ने इन सभी विसंगतियों को दूर करने तथा WIPRO की स्पष्ट छवि को स्थापित करने का निश्चय कर लिया। उन्होंने WIPRO के लिए एक सुस्पष्ट लोगों को डिजाइन करने की जिम्मेदारी का काम एसएसडी मतलब साइनिंग स्ट्रेटजिंग डिजाइन कंपनी को सुपुर्द कर दिया। एसएसडी के शोभित सेन गुप्ता ने WIPRO के वर्तमान लोगों को डिजाइन तैयार किया। सन उन्नीस सौ छियानवे में जब उन्होंने लोगों के डिजाइन पर काम शुरू किया तो उन्हें जबरदस्त चुनौतियों का सामना करना पड़ा। सेन गुप्ता की जो महत्वपूर्ण आकांक्षाएं थी वो थी WIPRO किस प्रकार की कंपनी है। चूँकि कंपनी खाद्य तेल, औद्योगिक उपकरण, चिकित्सा उपकरण, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर सेवाओं के निर्माण में लगी हुई थी और इसलिए इन सभी विभिन्न क्षेत्रों को एकजुट करने का सामान्य संकेत क्या हो सकता है? क्या वास्तव में इन सभी क्षेत्रों के बीच कोई एक सामान्य चीज हो सकती है या नहीं? WIPRO शब्द का कोई प्रत्यक्ष अर्थ नहीं था। इन परिस्थितियों के अंतर्गत सेन गुप्ता लोगों का चयन करने में थोड़े असमंजस में थे और इसलिए उन्होंने एक समय एक अलग आयाम से सोचना शुरू कर दिया। ऊपर इस प्रकार के क्षेत्रों में जब WIPRO के प्रति ग्राहकों की क्या छाप है, तो WIPRO बदले में उनके लिए क्या कर रही है, कंपनी के महत्वपूर्ण केंद्र बिंदु क्या है, और इसके द्वारा, इस विधि के द्वारा विश्लेषण करने पर चार बेसिक मूल्य उनके सामने आए। और वह चार बेसिक मूल्य कौन से थे? तो नवीनता, ईमानदारी, मानव मूल्य और पैसों का पूरा भुगतान। शिवित सेन गुप्ता ने इन सभी नियमों का ध्यान रखते हुए WIPRO के लिए लोगो तैयार किया।
लोगो, जिसे रेनबो फ्लावर कहा गया, इसमें एक सुंदर सूरजमुखी का फूल था। उसमें अनेक रंग चढ़ाए गए थे जो इंद्रधनुष को प्रदर्शित करते थे और इस लोगों के नीचे एक नारा था, विचार अनुप्रयोग, अर्थात अप्लाइंग थॉट्स। रेनबो फ्लावर, इंद्रधनुषी फूल की चमक पारदर्शिता एवं ईमानदारी की द्योतक है। इसकी स्फूर्तिदायक आकृति मानव सिद्धांतों को दिए जाने वाले महत्व की प्रतीक है। इसका केंद्रीय भाग नवीन विचारों को प्रदर्शित करता है। इंद्रधनुष एक बहुत सामान्य घटना है, परंतु यह हमेशा आंखों को भाता है। यह उस सम्मान को प्रदर्शित करता है जो WIPRO अपने ग्राहकों की अपेक्षाओं के मुताबिक उन्हें देता है और जो उनके निवेश के लिए समुचित सेवाएं भी प्रदान करता है। अंत में विचार अनुप्रयोग WIPRO द्वारा अनेक ग्राहकों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले निरंतर आविष्कारों और आविष्कारी विचारों को प्रदर्शित करता है। इंद्रधनुषी फूल का लोगो, जिसे सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में जारी किया गया, इन्होंने WIPRO को एक नवीन एवं तरुण संकल्पना प्रदान की। WIPRO ने इस ब्रांड का विज्ञापन करने, सामान्य रूप से आम लोगों और विशेष तौर पर इसके ग्राहकों तक इसे पहुंचाने के लिए काफ़ी पैसा खर्च किया। इस अवधि के दौरान WIPRO के आंतरिक संगठन में कुछ एक महत्वपूर्ण परिवर्तन भी आए। इसका मुख्यालय मुंबई से बेंगलोर स्थानांतरित हो गया। बड़े-बड़े कार्यालय स्थापित किए गए और यहाँ तक कि Azim Premji भी बेंगलोर में रहने लगे। WIPRO का नाम अंतर्राष्ट्रीय मंत्र लोकप्रिय होने लगा और इस खुशी के मौके पर एक अनहोनी घटना घटी जो खुशी में एक बाधक बने। अशोक सूटा, जो प्रौद्योगिकी प्रभाग में एक पंद्रह वर्षों से प्रमुख थे, ने सन 1999 में WIPRO को छोड़ दिया और अपनी स्वयं की कंपनी आरंभ करने का निर्णय लिया था। न केवल उन्होंने बल्कि अनेक लोगों ने जो महत्वपूर्ण पदों पर काम कर रहे थे WIPRO को छोड़ने का निर्णय ले लिया। कारोबारी पत्रिकाओं ने यह विश्लेषण करना आरंभ कर दिया कि क्या उनके कंपनी छोड़ने से संगठन को बड़ा आघात पहुंचेगा और यदि पहुंचेगा तो क्या क्या Azim Premji उनके बिना उद्योग में टिके रह सकेंगे। ऐसी परिस्थिति के अंतर्गत WIPRO को एक ऐसे सक्षम एवं समर्थ निदेशक की आवश्यकता थी जो WIPRO को अगले स्तर तक ले जाने और प्रौद्योगिकी प्रभाग को स्थिरता प्रदान करने की जिम्मेदारी ले सके। प्रेमजी ने इस पद के लिए जिस व्यक्ति का चयन किया था वे थे विवेक पाल।
विवेक पाल जो मुख्य तौर पर एक इंजीनियर थे, इनका पालन पोषण भारत में हुआ था। उसके बाद उन्होंने मैसाचुसेट्स विश्वविद्यालय से एमबीए की पढ़ाई की और वे जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी में एक महत्वपूर्ण पद पर काम कर रहे थे। विवेक पाल पहले चिकित्सा उपस्कर निर्माण करने वाले प्रभाग में काम कर चुके थे, जिसे WIPRO एवं जी द्वारा संयुक्त रूप से चलाया जाता था। Azim Premji उनकी निर्भीक एवं काम करने की ओजस्वी शैली से प्रभावित थे। उन्होंने यह निर्णय लिया कि WIPRO प्रौद्योगिकियों के द्वारा झेली जा रही नई चुनौतियों को सुलझाने के लिए विवेक पाल ही सही व्यक्ति होंगे। उन्हें पूरा भरोसा था कि श्री ला पाल विकास के आगामी स्तर के बारे में उपजी शंकाओं का निराकरण करने में भी सफल रहेंगे। धन्यवाद। जागू, आता शेवटचा पॉइंट काढ, मला अस्मंतारा दे।
धन्यवाद. अशी का बोलली?
मग तो म्हणतो ना पॉज घे।
WIPRO की कार्य.
दोस्तों, अब तक हम लोग देख चुके हैं कि WIPRO किस प्रकार से कंपनी थी और कहाँ किस जगह पर उसकी गतिविधियाँ थी। आज हम लोग चलते हैं WIPRO की कार्यप्रणाली को देखते हैं। WIPRO की कार्यप्रणाली क्या है? तो भारत में अधिकांश लोग WIPRO का संबंध कंप्यूटर से संबंधित गतिविधियों से करते हैं, परंतु सच यह है कि सूचना प्रौद्योगिकी के अलावा WIPRO अन्य अनेक क्षेत्रों में भी सफलता से काम कर रही है। खाद्य तेल है, साबुन है, संतूर, चंद्रिका, शिकाकाई, बल्ब, अन्य विद्युत उपकरण, शिशु उत्पाद, बेबी शॉप और चिकित्सा उपस्कर आदि का WIPRO के उत्पादों के लिए सही उदाहरणों के तौर पर उल्लेख किया जाता है। हालांकि WIPRO ऐसे अनेक उत्पादों पर ध्यान देता है, परंतु इसकी वार्षिक आय एवं लाभ का पचासी प्रतिशत केवल इससे इसके सूचना प्रौद्योगिकी प्रभाग से आता है। खास तौर पर सॉफ्टवेयर सेवाएं WIPRO की रीढ़ की हड्डी की तरह काम करती हैं। प्रेमजी के मित्र और उद्यमी साथी स्थिति की ओर संकेत करते हुए उनसे पूछते हैं कि वे अब भी क्यों खाद्य तेल, साबुन और इस प्रकार की चीज़ों के निर्माण में लगे हुए हैं। तो ऐसे उत्पादों में समय बर्बाद करने के बजाय वे ये सुझाव देते हैं कि उन्हें सॉफ्टवेयर सेवा प्रभाग में अधिक ध्यान ध्यान देना चाहिए, जो कि अधिक लाभदायक होगा। इसके अलावा कंपनी की कंप्यूटर और आधुनिक प्रौद्योगिकी में उच्च प्रतिष्ठा है और इसलिए विशेषज्ञों की राय यह है कि यदि WIPRO की सॉफ्टवेयर अभिमुख सेवाओं को अलग कर दिया जाए और एक अलग कंपनी में निवेश गठित कर दिया जाए तो लोग काफ़ी संख्या में कंपनी में निवेश करने के लिए आएंगे।
परंतु Azim Premji नहीं मानते। वे किसी इकाई की सिर्फ इसलिए उपेक्षा नहीं करना चाहते कि वह दूसरों की अपेक्षा कम लाभ कमा रही है। यह निर्णय लेने के लिए उनके पास महत्वपूर्ण कारण है और वह महत्वपूर्ण कारण कितने हैं तो चार महत्वपूर्ण कारण हैं। पहला कारण यह है कि वे इकाइयाँ जो सही ढंग से स्थापित हो चुकी हैं उनमें प्रेम जी का कम समय लगता है, परंतु ये इकाइयाँ लगातार 25% वार्षिक की दर से विकास कर रही है। अतः इन इकाइयों को बंद करने का कोई ठोस कारण ही नहीं बनता। दूसरा कारण है कि केवल ऐसे उत्पाद ही जिनमें कंप्यूटर शामिल नहीं है अधिकांश लोगों तक पहुंचते हैं। इससे WIPRO के लोगों और ब्रांड ब्रांड में इनके नाम को लोगों में दिमाग में बैठाने में मदद मिल जाती है। इस विचार से यह WIPRO कंपनी के लिए मुफ्त विज्ञापन बन जाता है। तीसरा कारण कि इन इकाइयों से बहुत कुशल प्रबंधक, निदेशक और विक्री प्रतिनिधि उभर कर आते हैं जो WIPRO के लिए अतिरिक्त लाभ का काम करते हैं। अंतिम कारण सबसे महत्वपूर्ण, आज मीडिया भले ही WIPRO को एक प्रौद्योगिकी कंपनी के तौर पर प्रदर्शित करता है, परंतु प्रेम जी इस तथ्य को नहीं भूलते कि WIPRO शुरू में एक तेल उत्पादन कंपनी के तौर पर आरंभ की गई थी। उसी को याद रखते हुए वे इन्हें जारी रखना चाहते हैं, जो किसी भी प्रकार से उनके लिए हानिकारक नहीं है। प्रेम जी विभिन्न प्रभागों के बीच अंतर करने और उन्हें सर्वोत्तम या सबसे घटिया दर्जा देना पसंद ही नहीं करते। उनके मुताबिक कोई भी व्यापार जिसे ईमानदारी से किया जाता है वो प्रशंसनीय होता है। प्रेम जी जो स्वयं को WIPRO का प्रतिनिधि मानते हैं, केवल प्रौद्योगिकी प्रभाग की चिंता में नहीं लगे रहते हैं। अनेक ग्राहकों की बैठकों में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा हो जाने के पश्चात वे उनसे अवश्य पूछते हैं, आप अपने कारखाने में कैसे बल्बों का प्रयोग करते हैं? यदि वे ग्राहक WIPRO के उत्पादकों का प्रयोग करते हैं तो प्रेम जी खुश हो जाते हैं, यदि नहीं तो वे एक सॉफ्टवेयर कारोबार से बिजली के बल्ब के कारोबार की तरफ मुड़ जाते हैं। WIPRO वे महत्वपूर्ण सेवाएं प्रदान कर रही है जिनके एक अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक सूचना प्रौद्योगिकी के उद्योग में अपेक्षा करता है। अन्य दो बड़े उद्योग नामन TCS जिसे टाटा कंसल्टेंसी सर्विस एवं इंफोसिस की तुलना में यही WIPRO की सबसे बड़ी ताकत है। WIPRO कंपनी सन 2002 में BPO के मतलब बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग के उद्योग में भी प्रविष्ट हुई। यह WIPRO के लिए नया कारोबार नहीं था। कंपनी पहले ही इंजीनियरिंग एवं अनुसंधान उद्योगों में और बाद में सेवाओं के आधार पर सॉफ्टवेयर उद्योग में कार्य कर रही थी।
इन्होंने अब अंतर्राष्ट्रीय ग्राहकों के लिए कॉल सेंटर में काम करने के साथ साथ अन्य प्रभागों में सेवाएं देना भी शुरू कर दिया। उदाहरण के तौर पर हम ये मान सकते हैं कि अमेरिका का कोई एक बैंक अपने ग्राहकों से तालमेल करना चाहता है और उनके लिए अपेक्षित सूचना को टेलीफोन कॉल से देना चाहता है और इसके लिए उसे अनेक व्यक्तियों को नियुक्त करना होगा और उन्हें किए जाने वाले कार्य के लिए भुगतान भी करना होगा। उन्हें कर्मचारियों की कार्यक्षमता का एवं तीव्रता का भी अनुवीक्षण करना होगा और साथ ही सतर्कता भी बरतनी होगी। यदि वे इन चीज़ों पर ध्यान देंगे तो अपने अन्य प्रमुख कार्यों को सक्षम ढंग से करने में भी सफल नहीं हो सकते और इसलिए वे इस कार्य को किसी दूसरी कंपनी के सुपुर्द करना चाहते हैं। यही आउटसोर्सिंग का मूल सिद्धांत है। अमेरिका की तुलना में इस प्रकार के कार्य भारत में तेजी से और किफ़ायती तरीकों से किए जाते हैं। इसलिए भारतीय कंपनियों के लिए आउटसोर्सिंग के क्षेत्र में विस्तृत अवसर है। WIPRO ने सन 2002 में अपनी स्पेक्ट्रा माइंड नामक बीपीओ कंपनी में लगभग 25% निवेश किया। इस उद्योग में वृद्धि की संभावनाओं को महसूस करते हुए WIPRO ने स्पेक्ट्रा माइंड को दूसरे ही वर्ष अपने में मिला लिया। एक नई कंपनी को खरीदने की बजाय Azim Premji ने मौजूदा अच्छी कंपनी को खरीदने का निर्णय लिया और इसीलिए लागत की परवाह किए बिना उन्हें स्पेक्ट्रा माइंड कंपनी को लगभग 13.10 करोड़ पाउंड में खरीद लिया। कंपनी का नाम WIPRO स्पेक्ट्रा माइंड रखा गया और इसमें विश्व भर में उपलब्ध अवसरों को पकड़ा तथा तेजी से विकास करना आरंभ कर दिया। यह इसके कर्मचारियों की संख्या, आय, लाभ आदि के संबंध में तेजी से विकसित होती चली गई और आज यह भारत के सबसे बड़ी बीपीओ कॉल सेंटर कंपनी बन चुकी है। इस प्रकार के अनेकों कार्य अमेरिका से भारत और अन्य देशों में आउटसोर्स किए जाते हैं। अमेरिका के श्रम संगठन और राजनीतिज्ञ इस बात से काफी क्रोधित हैं। हाल ही के वर्षों में एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन चुका। प्रेम जी कहते हैं कि कुछ एक लोगों द्वारा अमेरिका में शुरू किया गया यह विवाद भारतीय हजारों हमारे रोजगार की चोरी कर रहे हैं, एक असंगत तर्क है। उनका कहना भी यह है कि जब कारोबार उद्योग में वैश्विक परिवर्तन आते हैं तो इस प्रकार की चीजें अपरिहार्य हो जाती हैं और एक प्रकार से WIPRO और अन्य भारतीय बीपीओ कंपनियां इन समस्याओं से अप्रत्यक्ष रूप से लाभान्वित हो रही है, क्योंकि भारत इस प्रकार के विवादों के लिए अचानक एक निशाना बन चुका है और इसी कारण भारतीय कंपनी द्वारा मुहैया कराई जाने वाली बीपीओ सेवाओं पर अमेरिका, यूरोप और जापान द्वारा बारीकी से निगरानी निगरानी रखी जाती है।
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आउटसोर्सिंग उद्योग में मांग हमेशा बढ़ती जा रही रही है और इसी वजह से WIPRO का बीपीओ प्रभाग अन्य प्रभागों की अपेक्षा तेजी से वृद्धि कर रहा है। WIPRO की गतिविधियां ग्राहकों के हितों पर केंद्रित रहती है। इसे इसकी सबसे बड़ी ताकत भी कहा जा सकता है। WIPRO का विश्वास यह है कि ग्राहकों की आवश्यकता की प्रतिपूर्ति उसका प्रथम कर्तव्य है। इसे साबित करने के लिए कंपनी बिना अनुरोध किए ही आवश्यकता पड़ने पर स्वेच्छा से अपने ग्राहकों की मदद के लिए आगे बढ़ती है। इसका एक बढ़िया उदाहरण है गत दिनों जब मूसलाधार वर्षा के दौरान मुंबई शहर में पानी में मुंबई शहर पानी में डूब गया था। इसी दौरान WIPRO की एक ग्राहक कंपनी भी वर्षा से बुरी तरह प्रभावित हुई थी। कंपनी अपने कीमती कंप्यूटर और दूसरी इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं को पानी में डूबने से बचाने के लिए कड़ा संघर्ष कर रही थी। जब इस बात का पता WIPRO को चला तो उसने तुरंत उनसे संपर्क किया और उनकी चीज़ों को सुरक्षित रखने में उनकी मदद की। इस प्रकार के कार्य जिनका कोई लाभ का अभिप्राय नहीं होता, WIPRO की सफलता के लिए रीढ़ की हड्डी है। प्रेमजी मानते हैं कि उनकी महत्वपूर्ण ड्यूटी, चुनौती और चिंता यह है कि वे WIPRO के प्रत्येक कर्मचारी के दिमाग में इस निस्वार्थ भावना को भर दें। Azim Premji की उम्र सड़सठ वर्ष की अधिक हो चुकी है, पर उन्होंने खुले रूप से अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा अभी तक नहीं की। उन्होंने WIPRO में अपने उत्तराधिकारी की घोषणा भी नहीं की है, परंतु वे वही गलती नहीं दोहराना चाहते हैं जो उनके पिता ने आज से 40 वर्ष पहले की। WIPRO के नए अध्यक्ष को नामांकित कर दिया गया है, प्रक्रिया चल रही है, परंतु यह WIPRO का आंतरिक मामला है, इसे बाहरी लोगों के पास खुले रूप से घोषित करने की कोई आवश्यकता नहीं, ऐसा प्रेमजी का मानना है। इस बारे में उनसे अनेक लोगों ने यह प्रश्न घर कर रखा है कि वे पूछना चाहते हैं, क्या उनके बेटों में से कोई एक आगामी अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभालने जा रहा है। इस समय Azim Premji के बेटे या उनके कोई निकट संबंधी WIPRO में काम नहीं कर रहे हैं। वे निदेशकों के समूह में भी नहीं है, परंतु पिछले कुछ एक वर्षों से ये अफवाह उड़ रही है कि अगला अध्यक्ष उत्तराधिकार के आधार पर ही चुना जाएगा। प्रेमजी का कहना है कि WIPRO का अध्यक्ष वह व्यक्ति होगा जो प्रत्येक दृष्टि से योग्य हो, यद्यपि वे यह नहीं कहते कि उनके बेटों में यह योग्यताएं है या नहीं, परंतु उन्होंने स्पष्ट रूप से कहलवा दिया कि उनका बेटा होना ही कंपनी का अध्यक्ष बनने के लिए एक मानदंड या योग्यता नहीं है। दूसरी तरफ प्रश्न यह भी उपस्थित हो जाता है कि Azim Premji, जो WIPRO के वर्तमान अध्यक्ष है, अपने उत्तरदायित्व से कब सेवानिवृत्त होंगे?
हालांकि WIPRO एक सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी भले ही है, लेकिन इसके निर्देशकों के निदेशकों के लिए सेवानिवृत्ति की निर्धारित आयु सीमा नहीं रह गई। इसलिए प्रेम जी जो WIPRO के प्रमुख शेयरधारक हैं, जब तक चाहे अपने पद पर बने रह पाते हैं। Azim Premji के पीछे ऐसी कौन सी बाध्यता है जिससे वे सड़सठ वर्ष की उम्र में भी WIPRO के अध्यक्ष के तौर पर सक्रिय रूप से कार्य कर रहे हैं? प्रेम जी कहते हैं, बची हुई जिम्मेदारियां और नई चुनौतियां ही उनकी बाध्यताएं हैं। वे नई चुनौतियां जिनका वे मुकाबला कर रहे हैं वो क्या है? बहुराष्ट्रीय कंपनियां सॉफ्टवेयर सेवाओं में व्यापार कर रहे WIPRO एवं अन्य भारतीय कंपनियों की उस पूर्ण रणनीति के बारे में जान चुकी है जो उनकी सफलता के भेद थे। आईबीएम एवं एक्सेंचर जैसी बड़ी कंपनियों ने भारत में सॉफ्टवेयर सेवाएं शुरू कर दी और WIPRO के लिए बड़ी चुनौती खड़ी कर पाए। इसी तरह चीन एवं अन्य देशों ने भी बीपीओ एवं अन्य सेवा प्रभागों में तेजी से कार्य करना शुरू कर दिया, जिससे वे भारत के लिए एक बड़ी प्रतिस्पर्धा पैदा कर रहे हैं। जैसा कि स्वयं प्रेम जी कहते हैं, कोई भी देश जिसके पास इंजीनियरिंग का विस्तृत ज्ञान हो, क्षमता हो, अंग्रेजी का ज्ञान हो या उचित रूप से कानूनी प्रक्रियाओं का पालन करता हो, भारत का प्रतिस्पर्धी बन सकता है। परंतु सभी चुनौतियों की जड़ WIPRO की आंतरिक संरचना के अंतर्गत ही विद्यमान है। कंपनी जो सर्वप्रथम दस स्थानों को हासिल करने के लिए बड़ी तेजी से वृद्धि कर रही है, इसको इस तीव्र बुद्धि को बड़ी सावधानी और विशेषज्ञता के साथ संभालना होगा। कारण साफ है कि तेज चाल की वजह से हमेशा दुर्घटना का खतरा बना रहता है। इन्हीं वजह से मुझे एक मिनट की भी फुर्सत नहीं मिल पाती, ऐसा प्रेम जी का कहना है। धन्यवाद।